Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari भारत। तो फ्रेंड्स, अभी अभी थोड़ी देर पहले ही एक नोटिस आया है जो कि सीटेट से रिलेटेड है, central board of secondary education यानी कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की तरफ से। सीटेट का आपका जो रिजल्ट आया था उसमें कितने कैंडिडेट ने इस बार क्वालिफाई किया है, कितने कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया था और रजिस्ट्रेशन इसमें कितने हुए थे, उसके बारे में मैं आपको कंप्लीट डिटेल दे देता हूँ। तो यहाँ पर अगर आप लोग देख पा रहे होंगे तो 2024 का जो परिणाम है उसकी सार्वजनिक सूचना केंद्रित कर दी गई है। इस पेपर की मैं बात करूँ प्यारे साथी तो इसमें दो पेपर हुए थे, आपको भी पता है, फर्स्ट और सेकंड, यानी कि लेवल वन और लेवल टू, जिसे हम प्राइमरी और जूनियर के नाम से जानते हैं। तो पेपर फर्स्ट में अगर हम बात करें तो कैंडिडेट ने यहाँ पर नौ लाख अट्ठावन हज़ार एक सौ तिरानवे उम्मीदवारों ने अपना रजिस्ट्रेशन किया था, यानी कि अपना फॉर्म फिलअप किया था। एग्ज़ाम डेट के दिन जब एग्ज़ाम देने गए तो सात लाख पचानवे हज़ार दो सौ इकतीस अभ्यर्थी ही एग्ज़ाम देने पहुँचे, यानी कि अगर यहाँ डिफरेंस की भी बात करें तो लगभग डेढ़ लाख अभ्यर्थियों ने तो पेपर दिया ही नहीं था। कुल मिलाकर इसमें कितने अभ्यर्थी पास हुए तो एक लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ पैंतालीस अभ्यर्थी पास हुए हैं। तो आप लोग अपना अंदाज़ा भी लगा सकते हो कितने परसेंट रहा होगा ये। दूसरा पेपर टू की बात करें तो सत्रह लाख पैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस, क्योंकि इसमें डी एल एड और बी टी सी दोनों ही दे सकते हैं। इसमें अभ्यर्थी जो पास हुए थे एग्ज़ाम में, जिन अभ्यर्थियों ने पेपर दिया था उपस्थित हुए थे वो थे चौदह लाख इक्यासी हज़ार दो सौ बयालीस। और ताज्जुब की बात तो ये है कि इसमें से सिर्फ एक लाख बारह हज़ार तैंतीस अभ्यर्थियों ने ही CTET second paper junior level का क्वालिफाई किया है। तो मात्र लगभग एक लाख बारह हज़ार तैंतीस कैंडिडेट ने इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई किया है। पिछले बार जो रिजल्ट आया था 2023 के लास्ट में था, तो वो भी इसमें हम बात करें तो एक लाख पाँच हज़ार के करीब अभ्यर्थियों ने ही क्वालिफाई किया था। तो पिछली बार की बात करें और इस बार की बात करें तो पिछली बार एक लाख पाँच हज़ार ने और इस बार एक लाख बारह हज़ार ने जूनियर में पास किया है, तो काफ़ी कम ही है। और रेशो की बात की जाए तो ये तो आपका ये मान लीजिए दस परसेंट ने भी यहाँ पर क्वालिफाई नहीं किया है। लगभग लगभग अगर क्वालिफाई की बात करें तो साढ़े सात परसेंट के करीब आपका होगा, आप लोग निकाल सकते हैं। तो लगभग साढ़े सात या आठ परसेंट के करीब यहाँ पर कैंडिडेट ने इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई किया है, और भी कम हो सकता है। तो ये था आपका आज का डिटेल। बाकी फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video. लेकिन चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।